जो आज विटा हम मीडियन निकालना सीखेंगे वीडियन निकालने के लिए सबसे पहले हमें ये पता हुना करना पड़ेगा जैसे ये कुश्चन है माल लिए दू फाइव थ्री थ्री एट फाइव ऐसे कुश्चन देगा उसने का फाइंट मीडियन इसी को मीडियन को हिंदी में बोलते मथ देखा ग्धार सोतरे मान देखाक तो माध दिखाया निकालनी है इसकी तो मान दिखार कैसे निकलेगे सबसे पहले आपको क्या करना है जो भी हमारे ये अन गुरुप डाटा दे रखा है इस डाटा को हमें जो है increasing order में लिखना है ठीक है decreasing order में भी लिख देंगे तब भी काम चाहिए लेकिन हम एक ही format तयार करेंगे, तो हम क्या करते हैं, इसको increasing order में लिख लेते हैं, अगर मैं इसको increasing order में लिख आउँ बिटा, तो देखिए, सबसे छोटा इसमें 2 दीख रहा है, ये 2 ले लिया, एक 2 ये दीख रहा है, 2 ले लिया, फिर 3 दीख रहे हैं, 2, 2, 3 लिख दिए हमने, फिर इसके बार 5 दीख रहे हैं, तो 5 लिख दिए हैं, और last में हमें 8 आप देखिए, चेक कर लिजिए, कहीं कोई रहतो नहीं लिए, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, तो मीडियन निकालने के लिए, अगर यहाँ पर काउंटिंग कितनी आई है, 7, नमबर ओफ टम्स, नमबर ओफ डाटा कितनी हैं, इसमें, 7, तो ये 7 है, इसको हम पता करते हैं, कि ये हमारा order number है, या even number है, तो मीडियन के order number के लिए अलग formula है, even number के लिए अलग होता है तो इसलिए सबसे पहले हमें उसे increase in order में करना है उसकी बाद ये count करना है कि कितने हमारे पास data दे रखें हैं फिर उसके बाद जदी वो odd number में आता है तो ये formula लगाना है even number में आता है तो अभी next step में बता है तो n कैसा है हमारा odd odd को पिटा हिंदी में बोलते हैं बिशम बिशम संक्या है तो जब भी बिशम संक्या दे रखी हो तो medium निकाल लेगा formula होता है मेरा एन अपॉन टू एन प्लस वल अपॉन टर्म ये दिखा रखा है मतला अगर हिंदी में बात करेंगे तो हिंदी में लिखेंगे एन प्लस वन वाई टू वाँ पद ये पद की संक्या बताएगा ना कि ये सीधे median बता देगा तो अभी देखते हैं अब गर मैं यहाँ पर एन की जगे बिटा 7 रख देता हूँ क्योंकि मेरा एन कैसा है ये कब फॉर्मला है जब एन कैसी संक्या हो और संक्या है ये द्यान रखना है अगर एन संक्या और नहीं है और खिर भी तुमने ये फॉर्मला लगा दिया तो चल तो यहाँ पर मैंने लगाया this is 7 प्लस 1 अपॉन 2 वैट टर्म तो आप हिंदी में ट्राइब तो ये हो गया 8 अपॉन 2 है तो इसका मतलब ये हो गया फॉर्थ करव कि चौथा पत अब देखी यह यहां से अगर मैं काउंटिंग करो गूंगा तो चौथा पत और साएगा वो दिखिए यह पहला पत है यह दूसरा पत है यह तीसरा पत है यह चौथा तो इसक का मतलब हम कहेंगे मीडियन जो है हमारी वो क्या हो जाएगी ना कि फोर यह तो फोर्थ पद है यह तो काउंटिंग बता रहा है कि कौन से नंबर का पद आएगा इसमें भी बच्चे यहीं पर छोड़ देते हैं वो यह सुचते हैं फोर का मतलब मीडियन आगी जो कि मीडियन हमें यह बता रहा है फोर्थ पद वाली होगी फोर्थ पद में कौन सा है इसलिए हमारी मीडियन क्या बजाएगी यह तो जब है जब हमारा ओर्ड संख्या दे रही है पिसम संख्या दे रही है जब संख्या दे रही है तब कैसे करते हैं वो देखिए अब मीडियन निकालन हमें जब हमें संख्या जो है जैसे माल लीजे टू फाइव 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 थ्री थ्री टू वान फाइव सेवन एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो तस क्या रहा है यह कोई कोश्चन है हमारा और उसने कहा है मुझसे कि भाई मीडियन निकाले सबसे पहले मैंने क्या किया मैंने कहा था आपको इंक्रीजिंग ओडर में लिख ले रहे हैं तो सबसे छोटी संख्या इसमें मुझे वन दीख रही थी इसलिए वन मैंने पहले रहे हैं अब तू दीख रहे हैं एक दो त्री दीख रहे हैं त्री देख रहे हैं एक दो दो थी दीख रहे हैं यह कुछ नहीं है और वागर सभी चल रहा है अब त्री के बाद देख रहे हैं यह नहीं दीख रहे हैं एक दो तीन चार्थ पांच पांच वार फाइफ आ रहा है फिर भी एक बाद वेरिफाई कर लो एक दो तीन चार्थ पांच छे साथ आठ नो तस ग्यारे पारे तो इसका मतलब यहां पर पदों की सध्या कितनी हैं हमारी पारे हमारे नमबर ओफ टर्म्स जो हैं कितने हैं बिटा ट्वेल और कैसी संध्या है मेरी इविन नमर हिंदी म पर बोलते हैं समसंख्या जब समसंख्या हो तो मात्रिका ऐसे निकलती है वह तो समसंख्या में मात्रिका का फॉम्बला होता है सबसे पहले जो भी संख्या दे रखी है उसको दो से डिवाइट कर दो यह भी टर्म में पद आएगा पद की संख्या यह एठ पलस टू अपॉन तू फू एठ निकलना है फिर उस उन दोनों पदों को जोड़ कर तू शे डिवाइट करना है ना ही इन जोग कर चलिए देखिए एन की वैल्यू बारे है तो बारे बटे दो टन और ये हो गया बारे और दो चोदे चलिए मैंने बारे प्लस दो पड़ दिया पद और उसको किस से रिवाइड कर देना है दो से तो अब देखिए ये हो गया चटमा पद और ये हो गया साथमा पद और उसको दो से रिवाइड करना है कि आप तेरे बटे दो 6.5 निकाल दो ये पद है चटमा पद क्या था अब देखिए चटमा पद हमारा क्या था पहला दूटसरा, तीसरा, चौथा, पांचमा, छटा चटमा पद हमारा 5 था जब छटमा पद यह है तो साथमा पद यह होगा तो साथमा पद भी क्या है 5 तूँ से डिवाइट करना है अब यह जो है हमारा आंसर हो गया 10 बटे 2 मतलब 5 हमारा इसका मेडियन है ना कि अगर यहां जोड़ देगा बच्चा यहां पर यह पदल नहीं लेकेगा तो वो लेकेगा 6.5 और जबकि रियल में आंसर क्या आ रहा है 5 तो दोनों कंसेप्स समझ में आगे जब भी संसं क्या है तो यह कंसेप्ट लगाना है जब भी संसं क्या है तो इसी के साथ हमारा टाइब नमबर जो खता होंते है प्रैक्टिस कर लेने तो बार जब जाके आपको याद रहे हैं करा दिया डोलों को संध्या हो तो कहसी करना है विस्वशं क्या हो तो क्иниहwater कूसरा फॉम्ले डोनों के बता दिये मैं एक बात याद रहना इस जगे पर बुक में पता क्या लिख रखा है, उसे लिख रखा है, N अपॉन 2 प्लस 1, तो यह मैंने क्या है, इसको बिटा LCM लेके लिख दिया है, जब मैं इसको ऐसे करूँगा, तो 2 बन जा 2, यह N प्लस 2, ऐसे करके, मैंने उसका एक पद आगे का लिख दिया है, तिके, दोनों से में, अब बुक वाले से भी करोगे, तब भी आन से सिमाएगा, मेरे वाले से करोगे, तब भी आन सिमाएगा, इसे याद करने से यह फाइदा हो जाएगा, कि आपको यह fraction वाली calculation में करने पढ़ेगा, क्योंकि बहुत सारे बच्चे हमारे fraction में calculation में चल्कुलिशन टाइप नमबर फाइफ के अंदर हम क्या करते हैं पार ग्राफ सिखते हैं जैसे माल दीजिए कोई टेबिल देदी हमें यह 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 से हैं कि दो हजार तो हजार तेवर दो हजार चार दो हजार पाँच इसमें नमबर फाइफ स्टुडेंट पास्ट किसी स्कूल से माल लेजिए इस स्कूल में 37 बच्चे थे इसमें 2003 में बच्चे बढ़ गए 2004 में फिर से कम हो गए 2005 में फिर से बढ़ गए ये number of students at class इसको हमें बार graph से सो बनना है बार graph बार घ्राफ का मतलब है हंदी में tend н,01 तो इसका हमें क्या करना है तो बहुत simple होता है पिड़ा सबसे पहले क्या करो आप इस तरह से एक x-axis बना लो आप देखिए दो हजार दो दे रखा है अच्छा इसमें यह देख लो minimum value maximum value क्या है minimum value 23 है और maximum value 63 है अब इसमें y-axis पर इस तरह इसके नंबर लेने 63 आ जाए और 23 भी दिख जाए तो हम ऐसा करते हैं 2020 का ले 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 लेते हैं तो थोड़ा सा लंबा आ जाता है अब देखो सबसे पहला काम क्या करना है इसमें आप हजार दो में 37 है तो 37 का मतलब 40 से 4 इसे कम होंगे यह इस तरह से हमें बना देख और यहां पर लिख देना है 37 जिससे की थोड़ा बहुत 19-20 भी हो रहा हो तो प्रीचर समझ जाए कि यह 37 पर बनाया है और यहां पर नीचे लिखना है कौन सी साल के बच्चे हैं यह 2000 को इसके अंदर भी लिख सकते हैं चीज़ सिर्ट के अंदर पी लिख सकते हैं यहां पर मिली सकते हैं इसे से चिपकाना नहीं है इस से अलाग रखना है यह है हमारा 2003 के और यहां पर लिख जिला है पॉक्षे तो 2004 में हमारे 23 बच्चे रहे गए 20 से जस्ट उपर तो यह 2004 में हमारे 23 बच्चे है 2005 में हमारे 63 बच्चे थे 63 बच्चे इसका उड़ा 60 से भी उपर यह है हमारा 2005 तो 60 बच्चे अगर हम चाहें तो किदर भी लिख सकते हैं 2003 2004 2005 और साथ में जब हम नीचे लिख देंगे तो इसको ऐसे अच्छा लगता है नहीं भी करेंगे शेड तो कोई परिशानी हुए क्योंकि ग्राप पेपर में बनाते हैं हम पहले से लाइन बनी होती है तो जब सीड कर देते हैं तो इस तरह से बाहर ग्राप बनता है कि समझ में आगई बात अब देखिए अगर हम इसी चीज को चलिए टाइप नमर सिक्स में कराएंगे में वीडियो जादा लंबा हो जाएगा तो आज हम किमल बार ग्राप तक ही कराते हैं ठीक है थैंक यू